हेलो दोस्तों, my name is Priyanka Sharma और आप सब लोग कैसे हो? अच्छे रहो, स्वस्थ रहो और गर्ल्स प्लीज़ अपना ध्यान देना और ध्यान रखो यार अपना। मैं बार बार जो भी कुछ गर्ल्स के साथ हो रहा है मैं उस पर बार बार मैं बोल रही हूँ और मैं काफ़ी दिनों से बोलती आ रही हूँ। और खैर बोलने से हो क्या रहा है यार, कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। क्योंकि पता है कुछ हो रहा होता अपने बोलने से यार, कुछ कुछ क्राइम घट रहा होता तो तो यार सोचते कि यार बोलने का कुछ फ़ायदा हो रहा है। पर रियली दोस्तों यार कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा, कुछ भी फ़ायदा नहीं हो रहा। दिल्ली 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 दिल्ली। दोस्तों मैं एक बात बोलना चाहूँगी, Nirbhaya case हुआ उस दिन संडे था, उसके दस साल बाद थर्टी फर्स्ट न्यू ईयर की रात को जो अंजलि के साथ हुआ वो भी एक संडे था। बीच में गैप कितना हुआ? दस साल का। Nirbhaya को एक बस में बहुत बुरी तरीके से उसके साथ मतलब क्या कहें दरिंदगी की गई, उसके प्राइवेट पार्ट में सरिये डाले गए, कितना सब कुछ उस बच्ची ने सहा होगा, कितना उसको दर्द हुआ होगा। और फिर वो लोग बस से उसको रोड पे पटक के चले गए। ऐसे ही सर्दी सर्दी के मौसम में ऐसे ही वो बिना कपड़ों के रोड पे पड़ी रही। दोस्तों ये तो हो गई Nirbhaya की बात कि Nirbhaya के साथ सेक्सुअल असोल्ट हुआ था। अब है बात दूसरी अंजलि की गाइज। अब एक बात बताओ यार, दिल्ली पुलिस ये बोल रही है कि ये है ना हत्या का मामला नहीं है। अरे यार हत्या का मामला नहीं है, एक लड़की की जान चली गई, एक लड़की की जान चली गई और पुलिस बोल रही है कि हत्या का मामला नहीं है, गैर इदा मतलब जानबूझ के उन्होंने नहीं किया, अनजाने में उनसे हुआ। अरे जानबूझ के किया, अनजाने में किया, ये बातें तो बाद की हैं, जब पूरी इन्वेस्टिगेशन होगी उसके बाद पता चलेगा क्या है क्या नहीं। मतलब दिल्ली पुलिस अपने आप को गलत, एक तो उनसे कोई भी चीज़ संभाली नहीं जा रही है, इतने केस दिल्ली में हो रहे हैं, क्राइम इतना बढ़ रहा है। गाइस इतने दिनों में जो भी जितने भी केस हुए हैं वो सारे के सारे दिल्ली के हैं। तो दिल्ली में इतना क्राइम बढ़ रहा है तो भाई वहाँ की पुलिस क्या कर रही है, क्या कर रही है पुलिस? कि मतलब पुलिस ये बोल रही है, पहले तो पुलिस ने बोल दिया है हिट एंड रन का केस था भाई, एक्सीडेंट हो गया, इन्होंने जानबूझ के नहीं किया। फिर धीरे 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 बिना सोचे बिना सोचे समझे पुलिस ने ये बात बोली। पुलिस एक इतना अहम किरदार पुलिस है जिसके पीछे आज यार अपन चैन और सुकून से बैठे हैं अपने देश की सीमा पे, अपने आर्मी के नौजवान और समुंदर में जल सेना में अपने नेवी के कोस्ट गार्ड के जवान और एयरफोर्स में अपने एयर उसके जवान और अपनी जो है यार देश का जो भी अपना लोकतंत्र, प्रजातंत्र जो भी है, उसमें फिर एक पुलिस का योगदान। तो ये सारी फोर्स है जिनकी वजह से अपन चैन से घर में बैठ रहे हैं। बट यार गाइस, जब एक बात बताओ कि जब हमारा एक जवान चौबीस चौबीस घंटे खड़े होके देश की सेवा कर रहा है और <clears throat> police police बिना सोचे समझे ये बात बोल रही है कि ये हिट एंड रन का केस था और मतलब एक्सीडेंट हो गया। पहले तो उन्होंने ये बात बोल दी, फिर उसके बाद धीरे धीरे अब ये निधि आई है और निधि ने क्या बयान दिया, मैंने उस दिन भी बोला था दोस्तों, जब तक तो है ना मुझे ये पता भी नहीं था कि निधि मतलब ड्रग में कंज्यूम भी करती है, प्लस वो ड्रग की सप्लाई भी करती है। मुझे ये बात जब तक पता भी नहीं थी और मैंने तभी बोला था ये निधि सबको गोल गोल घुमा रही है और ये खुद ही गोल गोल घूमते घूमते ना फांसी के फंदे तक जाएगी। और दोस्तों अब नई बात अपने को, पहले चार आरोपी थे, फिर पाँच हो गए, फिर छः हो गए, सात हो गए, आठ हो गए, धीरे धीरे बढ़ा के पता नहीं यार कितने हो जाएँगे गाइस। पर एक बात है कि पुलिस ये बात बोले कि भाई अभी भी हत्या का मामला दर्ज नहीं किया है और पुलिस क्या बोल रही है कि सेक्सुअल असोल्ट नहीं हुआ है। अरे यार मतलब सेक्सुअल असोल्ट होता तभी वो मुजरिम करार देंगे, वैसे नहीं देंगे। हैं, हत्या तो हत्या है ना, किसी की जान गई है तो गई है ना, वो चाहे एक्सीडेंट की वजह से गई है चाहे कैसे भी गई है, जान तो जान थी। उस घर में वो एक लड़की कमाने वाली थी, उसके सब छोटे भाई बहन हैं, उसकी माँ की दोनों किडनियाँ खराब है। मैंने पहले भी बोला है यार कि डायलिसिस के कितने खर्चे होते हैं, कितना पैसा लगता है। एक पैसे वाला आदमी होता है ना, उसके भी है ना होश उड़ जाते हैं। और यार इस निधि ने उस टाइम पे बयान दिया कि उसने ड्रिंक कर रखी थी अंजलि ने और मैंने उसकी मना कराया कि भाई गाड़ी मैं चला लूँ, लेकिन उसने मेरी गाड़ी को नहीं दी। फिर वो अपने घर जा ए, मतलब एक्सीडेंट हो जाता है, जब वो देख भी लेती है, उसको पता है नहीं कि अंजलि मर गई, और फिर भी वो भाग के अपने घर चली जाती है और तीन दिन तक अपने घर बैठी रहती है। अपनी माँ को बोलती है कि मम्मी ऐसे एक्सीडेंट हो गया और मतलब उसको बहुत चोट आई और उसको लग गई ये बात। तो दोस्तों फिर उसके बाद जब पुलिस पूछताछ के लिए बुलाती है, ये सब मीडिया में बात सर्कुलेट होती है, उसके बाद हमें पता चलता है कि 2020 में वो गांजे की तस्करी में पकड़ी गई और एक महीने तक वो जेल में रही क्योंकि उसकी उसकी बेल नहीं हो पाई। और फिर उसकी माँ ने आज टीवी नाइन पे और इन पे सब पे अंजलि की माँ का और भाई उसकी निधि की माँ के इंटरव्यू चल रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं इंटरव्यू बताऊँ यार कि मतलब ये जो निधि की मम्मी है यार, देखो, ये बोल रही हैं कि मैं निधि के साथ में नहीं रहती थी। ठीक है भाई, इन्होंने बेदखल कर रखा था क्योंकि उसकी हरकतें ऐसी नहीं थी कि उसको घर में रखा जाए। उसकी माँ दूसरों के घरे में, घरों में काम करती है, कूड़ा करकट, कूड़ा कचरा उठा के वो अपना पेट पाल रही है, है ना। एक बात तो उन्होंने ये बोली कि भाई मैं तो ये काम करती हूँ, और भाई आपकी बेटी क्या करती है? भाई उसने मुझे बोला कि मैं ब्यूटी पार्लर में काम करती हूँ। हैं। फिर उससे ये बात पूछी गई कि भाई ये 2020 में गांजे के केस में पकड़ी गई ड्रग तस्करी के मामले में, तो ये बात आपको नहीं पता? तो उसने बोला नहीं मुझे नहीं पता इन सब बातों का। तो भाई जो वकील ने बयान दिया है, जो निधि का जो वकील है उस केस का, उसने क्या बोला है कि वो जितनी बार भी तारीख पे आई है गाड़ी में बैठी रहती है, नशे में रहती है और वो ढंग से बोल भी नहीं पाती, ढंग से वो बयान भी नहीं दे पाती। और फिर हमने उसकी पचास हज़ार रुपये दे के बेल कराई। तो मतलब हमने उसकी फैमिली के के घर वालों से बहुत रिक्वेस्ट की कि पुलिस आपकी बच्ची को आपके हाथ में ही सौंपेगी, हमें नहीं सौंपेगी। फिर मतलब निधि की माँ गई है भाई वहाँ पे आगरा कैंट में जो ये हुआ, आगरा गई है, वहाँ से वो जेल से छुड़ा के अपनी बच्ची को लेके आई है। फिर वो बोल रहे हैं कि हमें पता ही नहीं, पता ही नहीं। तो भाई कैसे पता नहीं? वो वकील झूठ बोल रहा है या या, या निधि की माँ झूठ बोल रही है। प्लस यार फिर एक बात सुनी कि मतलब जो निधि ने मकान ले रखा था भाई, जो इसने पंद्रह सोलह लाख का मकान खरीदा ट्रिपल स्टोरी, तो भाई उसके जो किराएदार किराएदार ने जो किराया दिया, तो एक लड़की ने जो किराया दिया वो किराया दिया उसने उसकी माँ को, निधि की माँ को किराया दिया। वो क्लियर बोल रही है मतलब रिपोर्टर्स जो जिन्होंने पूछताछ की वो किराए पे रहते हैं, तो भाई किराया कौन निधि लेती थी या उसकी माँ? तो उन्होंने बोला भाई अभी हमारा दूसरा महीना चल रहा है, एक महीना ख़त्म हुआ है, तो निधि की मम्मी को हमने किराया दिया। तो भाई निधि के घर में उसकी माँ का आना जाना भी था, गांजे की तस्करी की में वो उसको छुड़ा के भी लेके आई है और फिर वो बोल रही है कि मुझे तो पता ही नहीं 2020 के इस केस का। तो भाई जब आप जेल से छुड़ा के लेके आ रहे हो जब, तो ये बातें भूल जाते हो क्या? भाई सीधी सी बात है, मैं बोलना चाहूँगी निधि की मम्मी को कि हाँ आपकी कोई गलती नहीं है सुदेश जी आंटी, आप भी मेरी माँ जैसी हैं, आपकी गलती नहीं है, बट बट आपको जब पता था कि आपकी बच्ची ऐसे ड्रग केस में ऐसे वहाँ से आप उसको छुड़ा के लेके आए हो, तो आप अपनी बच्ची को कंट्रोल कर सकते थे, उसको समझा सकते थे। लेकिन हो सकता है आप माँ हो, आपने समझाया भी हो, तभी तो आपने उसको घर से बेदखल किया है, क्योंकि वो आपकी बात नहीं सुन रही थी। लेकिन आज एक बच्ची की हत्या हुई है तो प्लीज़ आप अब अब तो कम से कम है ना अपनी बच्ची का सपोर्ट करो। अगर आपका बच्चा सही है तो आप सपोर्ट करो, गलत है तो गलत को गलत बोलो। मैं तो सच कह रही हूँ दोस्तों, अगर मैं कुछ गलती कर दूँ और मेरी माँ है ना अ, मतलब बोले कि हाँ मेरी बेटी ने गलती करी है, इसको चढ़ा दो फांसी, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, इसने इतना घिनौना काम किया है। अरे किया है तो किया है, आप बोलो ना, ठीक है माँ की ममता है, आप रो रहे हो, आपको देख के हमें भी दुख हो रहा है, क्योंकि सारे मीडिया चैनल वाले आपके पीछे पड़े हैं, बार बार एक ही बात के ऊपर आपसे इतनी मतलब क्वेश्चन किए जा रहे हैं। आप एक तरह से आप मेंटली टॉर्चर हो रहे हो, आप रो रहे हो, पर आप इतना सोचो आंटी कि है ना उस बच्ची उस बच्ची की जान चली गई और उसके घर में कोई कमाने वाला भी नहीं है, कमाने वाला भी नहीं है, और पुलिस ढंग से कार्रवाई भी नहीं कर रही। ये तो डॉक्टर जो भूपेंद्र चौरसिया हैं वो इस मैटर में आए हैं, उन्होंने न्यूज़ सुनी है तो वो इस मैटर में आए हैं। तो ये सब चीज़ें क्या है अब मतलब उन्होंने अपने हाथ में ली हैं तो वो कर रहे हैं, क्योंकि वो भी एक डॉक्टर है। अब यार ये क्या बात होती है कि पुलिस ने कह दिया कि भाई ये हत्या का मामला नहीं है, हत्या तो हो गई और मामला ही नहीं है, सेक्सुअल असोल्ट नहीं हुआ। दोस्तों मैं इस बात को बार बार बोल रही हूँ कि पुलिस बोल रही है सेक्सुअल असोल्ट नहीं हुआ, सेक्सुअल असोल्ट मतलब सेक्स सेक्सुअल असोल्ट होता मतलब उसकी इज्जत लुटती और उसका रेप होता, उसके बाद में वो उसको मारते तो भाई वो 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 काउंट होता हत्या में। बट भाई उन्होंने है ना मतलब रेप नहीं किया बट उसको मार दिया, तो भाई ये ये मतलब ये उसमें नहीं आता मरने में। आदमी मरा है चाहे कैसे भी मरा है, एक्सीडेंट से मरा है, किसी ने टॉर्चर करके मारा है, उस वो लड़की कम से कम यार पाँच छः किलोमीटर दो गाय चार पाँच किलोमीटर तो वो लड़की घिसटी है, तब तक तो वो जिंदा होगी ना, हैं। उसकी उसकी डेथ कैसे हुई है, कैसे हुई है उसकी? शॉक एंड मतलब ब्लीडिंग की वजह से कि एक्सेस मात्रा में ब्लीडिंग हुई। उस बच्ची के बॉडी पे वन एम एम की भी स्किन नहीं है, उसके लंग्स राइट का लंग्स लेफ्ट में चला गया, लेफ्ट का लंग्स भाई राइट में आ गया, कमर पे कोई खाल नहीं, शरीर पे एक कपड़ा नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं बचा। न्यूज के मुताबिक पे पैंतालीस किलो की अंजलि पंद्रह किलो की होके आई। एक स्केलेटल आया, सिर्फ एक स्केलेटल, और तो और दोस्तों सिर, दिमाग ये भी नहीं मिला, ये भी नहीं मिला पुलिस को। और और वो बयान दे रही है कि उसने दारू पी रखी थी। अरे खुद तो मतलब निधि, मैंने उस दिन भी बोला था, रात दोबारा बोल रही हूँ, निधि तूने किसी की बेटी पे इल्ज़ाम लगाया कि उसके बॉयफ्रेंड थे, उसने दारू पी थी, आ गया पोस्टमार्टम में। मैंने पिछले वीडियो में भी बोला उसने ड्रिंक नहीं की थी, बट हाँ जो तू आज नशे की बात कर रही है ना, तू तेरी बातों में आज तू ही फंस गई है। तुझे ये बात बोलने से पहले दस बार सोच लेती ना तो बहुत बढ़िया होता। क्यों? क्योंकि तू खुद तो मतलब तुम गांजे की तस्करी कर रहे हो, तुम सब कुछ कर रहे हो। और यार गाइस सोचो, आज हम साढ़े एक लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, हमारे पास नहीं है भाई तीन तीन चार चार मकान, तीन चार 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 मकान हमारे, हम अपने दम पे नहीं खरीद पा रहे। और वो लड़की कुछ भी नहीं कर रही थी, कुछ भी कुछ भी काम, कोई भी धंधा नहीं। उसकी मम्मी को उसने बोला ब्यूटी पार्लर, तो भाई वो कौन सा ब्यूटी पार्लर है? अगर कोई ब्यूटी पार्लर में वो काम कर रही होती ना तो अब तक तो ना मीडिया चैनल वाले और पुलिस वाले सब उस ब्यूटी पार्लर में पहुँच जाते और ये चीज़ पूछते कि भाई निधि यहाँ काम करती थी तो उसका बिहेव कैसा था, वो कैसे रहती थी, फलाना ढिमका, वो सत्रह क्वेश्चन उस ब्यूटी पार्लर में भी जाके पूछ लेते। लेकिन कोई ब्यूटी पार्लर होगा तो तो भाई पूछताछ होगी ना, तो ही तो वहाँ मीडिया जाएगी, तो ही तो वहाँ पुलिस जाएगी। काम तो आप कर रहे हो ड्रग का, खुद कंज्यूम भी कर रहे हो, उसके बाद आप सप्लाई भी कर रहे हो। भाई जब ही चार मकान खरीद लिए, नहीं तो ऐसे किसी पे खरीदा हूँ नहीं आते चार मकान ईमानदारी से। उसकी माँ तो घरों में कूड़ा करकट कूड़ा करकट उठा रही है, घरों में काम कर रही है वो बेचारी तो, और भाई बेटी के पास चार मकान है एक इतनी सी उम्र में। हम सड़े हमारे तो बालों में धोले आने लग गए और हम नहीं खरीद पा रहे यार तीन चार मकान। और फिर ऊपर से पुलिस कहती है कि हत्या का केस नहीं है, हत्या का नहीं है। भाई और कैसे होगी हत्या? पुलिस वालों आप बता दो। जो भाई क्राइम क्राइम करते वक्त वो भी सोच ले कि भाई आप आप ये ये सब बोल के कि ये हत्या का केस नहीं है, तो कल को और कोई ऐसे ही जानबूझ के अगर कोई हिट एंड रन का केस हो जाएगा ना एक्सीडेंट का, तो आप ही है ना लोगों को ये क्राइम करने वालों को शह दे रहे हो। पुलिस वालों, दिल्ली पुलिस आप ही शह दे रहे हो कि आगे कोई कांड होगा ना तो वो बोल देंगे कि फलाने केस में ऐसा हुआ था, तो पुलिस ने बोला कि भाई है ना ये तो एक्सीडेंट हो गया, तो वो भी बोल देंगे कि भाई एक्सीडेंट हो गया। तो आप ऐसे है ना जो क्राइम करने वाले लोग हैं ना, आप उनको शह दे रहे हो ये छोटी छोटी चीज़ों से, उनको सिखा रहे हो कि भाई आप ना ऐसे बच सकते हो और ऐसे आप नहीं बच सकते हो, तो आप खुद ही सिखा रहे हो, तो बहुत अच्छी बात है। दिल्ली पुलिस सिखाओ, क्योंकि आप पे हो तो कुछ नहीं रहा है।
श्रद्धा मर्डर केस में कुछ नहीं हुआ, दिलदार अंसारी वाले केस में कुछ नहीं हुआ है, इरफान खान वाले केस में आप पे कुछ नहीं हुआ है, आज अंजलि वाले केस में भी आप पे कुछ नहीं हो पा रहा है। आप कितने ही दिन की रिमांड ले लोगे, लेकिन आप कुछ भी नहीं कर पा रहे हो, कुछ भी नहीं कर पा रहे हो। क्यों? क्योंकि आप फॉल्ट में हो। आप अपना भी फॉल्ट मतलब आप जो आपने जो फॉल्ट किया, आप उस फॉल्ट को भी छुपाना चाह रहे हो। क्योंकि जो थर्टी फ़र्स्ट को दिसंबर भाई बियर पी ली, भाई पार्टी कर ली, लोग बाग जो लाइव चल रहा है उसमें लोग बाग ऐसी लड़कियाँ जो दारू पी के डोलती हैं उनके साथ ऐसे होता है वैसे होता है, अरे फलाना ढिमका, अरे अरे लड़कों और लड़कियों तुम्हारे भी घर में माँ बहन बेटियाँ हैं, आप बैठे बैठे जो लाइव में जो ये कमेंट कर रहे हो ना कि लड़कियों को ऐसे रहना चाहिए, दारू पी के ऐसे क्यों डोलना था रात को, अरे लड़के ही दारू पी सकते हैं, लड़कियाँ नहीं पी सकती, ये कौन सी बात है भाई। और कौन नहीं पीता आजकल, सब पीते हैं। न्यू ईयर था तो भाई पी ली, पी ली। और वैसे तो उस बच्ची ने पी भी नहीं, पोस्टमार्टम में भाई आ जाता है एक एक चीज़। अगर आप मेडिकल लाइन से नहीं भी हो ना तो गूगल पे सर्च कर कर के देख लो अच्छे से, वैसे पता चल जाएगा। हर कोई तो है नहीं मेडिकल लाइन से जो भाई आपको जस्टिफिकेशन दे देगा, पर जो नहीं है वो, वो भी गूगल पे सर्च कर ले भाई, यूट्यूब पे देख ले, घनी जगह पता चल जाएगा। खुद एक ड्रग एडिक्ट लड़की और उसके बारे में, उसके करेक्टर के बारे में और दारू के बारे में बोल रही है, जो उस बच्ची ने किया नहीं वो उस पर डाला जा रहा है। झगड़ा हुआ पैसे पे दोस्तों, पता नहीं, हो सकता है कि अंजलि के घर की हालत ख़राब थी तो हो सकता है भाई ये ये निधि उसके कहीं से टक्कर गई हो और उसने भी मतलब भाई ये जो सोर्स होते हैं सप्लाई वप्लाई करने के, क्या होता है कि लड़के आदमी लोग सप्लाई करते हैं, लड़की ऐसे बेचारी सी लगती है, यूँ लगती है, तो भाई वो सप्लाई करने में क्या पता आसानी होती हो, तो इसलिए हो सकता है कि उसने अंजलि को भी इस चीज़ में बोला हो कि भाई मैं ये काम करती हूँ, तू भी मेरे साथ ये सब काम कर ले। क्या पता यार उस बच्ची के घर की हालत ख़राब थी, क्या पता उसने ये चीज़ की हो या फिर वो करने जा रही हो। नहीं तो पैसे का मैटर भाई, दस पंद्रह दिन पहले आपको कोई लड़की मिली है, पैसे का मैटर, कौन सा पैसा, कैसा पैसा, कौन से पैसे नहीं दिए भाई, ऐसे कितना पैसा था जिसके ऊपर भाई जान ही चली गई उस अंजलि की। तो गाइज पक्का देखना आगे आने वाले टाइम में अपन को पता चलेगा कि इस निधि ने भी अंजलि से कोई ऐसा काम करवाया है और फिर उसका कोई पेमेंट वेमेंट होगा जो अंजलि ने नहीं दिया होगा, जिस बात पे इसको इसने झगड़ा किया और फिर जो हुआ और भाई गई उस बच्ची की जान तो गई।
और पुलिस वालों, आप आप भी गए, किसी लायक नहीं हो, किसी लायक मैं तो सही कह रही हूँ भाई, दिल्ली पुलिस को किसी लायक भी नहीं हो। आप अपनी गलतियों को छुपाने के लिए दूसरे पे जो गलती मंड रहे हो ना तो मंडते रहो और क्राइम करने के अच्छे अच्छे तरीके आप सिखाओ जो दुनिया को, क्योंकि भाई जैसे सऊदी अरब वगैरह में कानून है ना, तुरंत फैसला होता है और तुरंत जान जाती है। तो इस टाइप के फैसले अपने देश में होने लग गए ना जिस दिन, उस दिन है ना कोई भी कुछ करने से पहले है ना दस पंद्रह बार सोच लेगा कि भाई हमें फांसी लगेगी, हमें ऐसे काटेंगे, हमें ऐसे मारेंगे। वहाँ पे, वहाँ के रोडों पे पुलिस नहीं खड़ी रहती, बिल्कुल खड़ी नहीं रहती, पर फिर भी पुलिस का खौफ होता है, क्योंकि उनको पता है यहीं चौराहे पे खड़े होके हमें टांग देंगे, अभी यहीं सूली पे लटकाएँगे, वहाँ टाइम भी नहीं लगेगा। इसलिए इसलिए वहाँ की सड़कों पे पुलिस नहीं होती। बट हमारे यहाँ पे सड़कों पे पुलिस तो है, पर क्राइम बंद नहीं हो रहा, जान जा रही है और बोल रहे हैं कि हत्या का वो नहीं है। शर्म करो यार दिल्ली पुलिस, शर्म करो। थोड़ी बहुत बची हो ना तो केस को अच्छे से स्टडी करके जांच पड़ताल करो, जो दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। किसी की बच्ची चली गई यार और आप बोलते हो कि हत्या का इरादा नहीं है, सेक्स वाला असॉल्ट नहीं हुआ, सेक्स वाला असॉल्ट नहीं हुआ। भाई किसी का रेप होगा जब भी जब भी मानोगे क्या आप हैं? दोस्तों गाइस क्या हुआ है Nirbhaya case में उसके साथ गैंग रेप हुआ और उसको मारा गया इतनी बुरी तरीके से, और वो संडे था, फिर दस साल बाद वही संडे, वही संडे और अंजलि को घिसटा घिसटा के मारा। कितने दर्द में तड़पी होगी, कितने दर्द में तड़पी होगी वो लड़की, कितने दर्द में गाइज। और ये जो आप ये कमेंट कर रहे हो ना कि दारू पी के डोल रही थी, ऐसे घूमते हैं इनके साथ तो ऐसा ही होना चाहिए। आप इस देश के नागरिक होते हुए भाई आप में मानवता नाम की, ह्यूमैनिटी नाम की चीज़ कोई बची है कि नहीं, ये बता दो मुझे कि बची है कि नहीं। जो आप ऐसे ऐसे कमेंट करते हो, जो लाइव जो चलते हैं उनमें हैं, इकतीस दिसंबर की रात को क्या न्यू ईयर सेलिब्रेट करना और बियर पी लेना गुनाह कर दिया? और कौन नहीं कर रहा था? लोग बाग तो भाई विदेश गए हैं, कोई गोवा गया है, कोई हिमाचल गया है, कोई कहाँ गया है, कोई कहाँ गया है, किसी ने अपने घर पे बैठ के सेलिब्रेट किया है। न्यू ईयर तो सबने सेलिब्रेट किया है, किसने नहीं किया? कि लड़की ऐसे घूम रही थी, दारू पी के डोल रही थी, तब उसके साथ ऐसा हुआ। तो भाई अगर लड़कियों को आज़ादी नहीं है, हैं, वो वो थर्टी फर्स्ट नहीं मना सकती भाई, छोरे ही मनाएंगे, छोरे ही दारू पियेंगे, छोरे ही सिगरेट पियेंगे, छोरे ही सारे काम करेंगे। मैं ये नहीं कह रही कि भाई भाई लड़कियों तुम दारू पियो, सिगरेट पियो, वो सबकी अपनी अपनी वो है भाई, सब अपने हिसाब से होता है। पर ठीक है, न्यू ईयर था तो न्यू ईयर वाले दिन लोग बाग थोड़ी बहुत कर लेते हैं यार ओकेजनली, भाई सारे साल काम करते हैं और थोड़ी बहुत ऐसे मस्ती और चिल हर कोई मार लेता है, चाहे लड़का हो चाहे या लड़की यार। बट यार ये बोलना, इस तरह के कमेंट्स करना कि लड़कियाँ ऐसे कपड़े पहन के घूमती हैं, दारू पी के रात तो कोई यूँ डोल रही थी तो फिर इनके साथ ऐसा ही होगा ना। तो मतलब यार पार्टी कर ली है और मतलब कुछ कर लिया, रात को अगर घूम रही है तो इसका मतलब उसके साथ तुम्हें मतलब सब ऐसा करेंगे, उसको मार देंगे लड़की रात को घूम रही है तो। लड़की रात को नहीं घूम सकती भाई। लड़कियों सुन लो भाई, अपने ही देश के लड़के लड़कियाँ, लड़के ये बोल रहे हैं कि लड़की रात को ऐसे ऐ, ऐ, ऐसे डोलेगी तो उसके साथ ऐसे ही होगा। तो भाई लड़कियों सुन लो, रात को है ना अपने यहाँ के जो कुछ है ना जिनकी मानसिकता जिनकी मानसिकता इतनी निचले स्तर की है, तो लड़की तो बोल रही हूँ तो मैं बार बार बोलती हूँ गर्ल्स, भाई रात को बाहर निकलना अपराध करना होता है इनकी नज़र में। जीन्स पहनना, कोई कपड़े पहनना, शॉर्ट्स वगैरह पहनना, भाई कोई कपड़े पहन रहा है तो ये अपराध की श्रेणी में आ रहा है। आपने स्मोकिंग कर ली तो ये अपराध की श्रेणी में है, और लड़की ने दारू पी ली तो ये अपराध की श्रेणी में है, इसलिए उसको मार दो भाई। ये ये लाइव कमेंट, ये लाइव कमेंट, शर्म नहीं बची यार तुम लोगों को थोड़ी बहुत। कहीं हो ना तो चुल्लू भर पानी में जाके डूब मरो। और दिल्ली पुलिस अभी भी इतने सारे सबूत आपके पास सब कुछ होते हुए भी अगर आप अभी भी मतलब जो कातिल हैं उनको सज़ा नहीं मिले और ये निधि ऐसे छूट के तुम्हारे हाथ से चली जाए तो ये बहुत गलत है, बहुत गलत है। चार चार मकान यूं ही खरीदाऊँ नहीं आते। ठीक है गाइज, क्योंकि मैं तो बोलूँगी, मुझे पता है मैं आपको ये बोलूँगी कि यार मेरी बात सुनो और प्लीज़ ध्यान दो, आप भी मेरी तरह प्रोटेस्ट करो। मैं बोलूँगी, मुझे पता है ऐसा कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि भाई मेरे को तो गुस्सा आता है तो मैं तो मेरी आवाज़ कैसे भी पहुँचे मैं पहुँचाने की कोशिश करती हूँ। और दोस्तों मैं है ना कोशिश करूँगी कि मैं अंजलि के घर पे जा पाऊँ और उसकी माँ से मैं मिलूँ, उसकी फैमिली से मैं मिलूँ और कुछ मैं उनके लिए कर सकती हूँ तो मैं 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 करूँ। मैं जाऊँगी दोस्तों, और मैं जाऊँगी तब दोस्तों मैं आपको बाकायदा मैं वो चीज़ मैं दिखाऊँगी और मैं बताऊँगी भी। और प्लीज़ गाइज ऐसे मत करो यार, गर्ल्स अपना ध्यान रखना, बस मेरा यही कहना है। और भाई ऐसे मत बोलो यार कि ऐसे घूमने से फिरने से दारू पीने से ऐसे करेंगी तो ऐसा होगा। भाई लड़की भी अपनी आज़ादी से जी सकती है, रह सकती है। भाई ऐसे थोड़ी ना है कि लड़की है तो यार आप उसको चार दीवारी में कैद करके रखोगे, बंद करके रखोगे, ऐसे नहीं होता भाई।
बड़े बड़े लोग ऐसे करते हैं जब तो आप कुछ नहीं बोलते। बेचारे एक आम आदमी ने न्यू ईयर सेलिब्रेट कर लिया, कुछ कर लिया तो आपने इतने कमेंट ठोक दिए भाई। तो सोचो और समझो यार कि, कि, क्या बोल रहे हो आप, क्या लिख रहे हो। ठीक है गर्ल्स यार, अपना ध्यान रखना प्लीज़।